आपकी आवाज गायव हो गई है होखाब है नमस्कार आपका मुद्दा लेकर मैं आकांगशा फिर हाजिर हूँ हम जो कुछ भी देखते हैं सुनते हैं कहीं न कहीं उसका गहरा असर हमारे मन मस्तिश पर होता है विगत कुछ सालों से कुछ हैसे कारिक्रमों का प्रसारण बढ़ा है जो अपराद से संबंधित रहे हैं जिनका उदेश ये तो था लोगों को जागरुक करना उनके प्रती लोगों में अवेर्नेस लाना बढ़ते अपराद को देखते वे आज का मुद्दा है क्या धारावाहिक फिल्म और वैब सीरीज क्राइम को बढ़ावा दे रहे हैं और आज के मैमान है सतीश जैन जी वरिष्ट सिने निर्देशक चातीजगर से मैथली शरण गुपता जी सेवा निर्वित आईपीस अधिकारी है भोपाल से डॉक्टर रूमा भटाचार मनोची कितसक है भोपाल से और हमारे साथ जुड़ रहे हैं इंस्पेक्टर रोहित मालेकर आप सभी महमानों का हम स्वागत करते हैं बहुत-बहुत स्वागत आप सभी का नमस्का जी और सबसे पहला सवाल जो है हम चाहेंगे मैथली शरण गुपता जी से आप से पहला सवाल यह है कि क्या लगता है आपको कि अपराद के लिए जो क्या वास्तों में वो कॉंसेट सिनेमा फिल्मों और धारवाहिकों से आ रहा है आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जब किसी मस्तिक को उपाए मालूम पड़ते हैं तो उसका कुछ सथ दिमाग जो है उनको गराय करके उससे यह सीक लेने की अपराद नहीं करना है यह सीक ले को पकड़ सके जो कि लोगों का सग्यान ले सके तो यह और भी सबूलियत वाला हो जाता है एदि आप मुझे इजाज़त दें तो मैं कहना चाहूंगा कि आज की डेट में अपराद एक सबसे बड़ी इकोनोमिक इंडस्ट्री है जिसमें की आप एक फोन करके एक खोका पा सकते हैं ऐसा कोई वेवसाय नहीं है जो एक फोन से आपको एक खोका दे दे तो इसमें डबल चीजें हैं एक तो जो है यह जो वेव सीरियेज और बाकी चीजों से एक जो परचार जो होना चाहिए कि अपरादी को कैसे पकड़ा जाए अपरादित की पतारशी कैसे की जाए और अपरादियों को सीख्षे के अंदर कैसे विठाये जाए वो उल्टा ये प्रचारत करने के लिए उपयोग में आ रहा है कि अपराद करने की विधी क्या हो सकती है सामगरी कहां से मिलेगी और बैगराउंड में उसे ये भी माल है वो इतनी बेकार और लचर है कि अपरादी को सजा मिलने में वर्सों वर्स लग जाते हैं कि अपरादी को सब्सक्राइब जाना चाहेंगे कि किस तरह का असर पढ़ रहा है हमारे युवाओं पे और हमारे खासतोर पर बच्चों पे क्योंकि हम यह देखते हैं कि बहुत छोटे चोटे बच्चे आजकल आत्म घाती जो निर्णय ले लेते हैं आपको क्या लगता है कि कही न कहीं इनका प्रभाव जो है सीरियल्स का प्रभाव इन पर है डॉक्टर रुमा पटाचारे आप तक आवाज आ रही है हम तक हमारी आपको क्योंकि जिस तरह से हम रोल मॉडल की तरीके से प्रस्तूत कर रहे हैं इस तरह से क्या हम एक अच्छा भविश्य दे पा रहे हैं अपनी नहीं जिनरेशन को क्यों है कि जिसीत पूर कर दिमाग पर असर होता है लेकिन くला नहीं जो जो होता है लेकिन यह कहना कि पूरा का पूरा सिने मा की वग ड़ा यह मैंनी मानता क्योंकि वह जो वेव सिरीज है, जो हिंसक वेच रहे हैं, वो पूरे हिंदुस्तान में दिखा जाता है, हमारे चछतिजगर में भी निखा जाता है, बहुत ज्यादा दिखा जाता है, लेकिन आप हमारे साथ बैठे हुए हमारे क्राइम ब्रांच के इंस्पेक्टर बेठे, जो मुझे जानकारी है, मुझे लगता है कि छतिजगर में क्राइम बहुत ही कम है, क्राइम रेट बहुत कम है, तो उसका आसर यहां भी होना चाहिए था, जो नहीं हो रहा है उसका असर एक और चीज़ आपसे पूछना कि उनका क्या मत है, रुमा भटेचारे आपसे मेरा यह प्रशन है कि आपको क्या लगता है कि इस तरह की जो फिल्में है, वैब सीरीज है, यह जो धारावाही के, यह किस तरह का असर डाल रही हैं नौ निहालों पर और नौ जवानों पर, देखिए कोई भी चीज का असर न में दिखाया जाता है, उसका बहुत ज़ादा असर खाज कर कि शवा वस्ताउ औरος युवा पेड़ए में होता है, तो अगर हमारे हम लाडिन को कि ambition जो उनो और गर में देखो लुड़ावद सनो बुह जो है उसका बहुत गहरा मेननिंग है, तो जब हम लगाथा नेगिट तो बहुत प्रभाव डालता है अगर हम नेगेटिव चीज़े देखेंगे तो हम वैसे होगे पॉसितिव चीज़े देखेंगे तो हम वैसे इंस्पायर होंगे और मोटिवेट होंगे तो यह हमारे विर्माताओं पे भी एक सामाचिक मेरे खाल से रिस्पॉंसिबिलिटी बनती है कि वो युवा को सही तिशा कितना दिखा सके कितना मोटिवेट कर सके पर बात यह है ना कि एक माटिरियलिस्टिक दुनिया है और हर कुछ पैसे से चुड़ा हुआ है एवरीथिंग इस लाइक फॉर सेल तो नेगेटिव चीज़े जादा बिखती हैं क्योंकि वो जादा रोचक होती हैं और जितनी आप न्यूस पेपर भी देखोगे पढ़ोगे तो कहां चोरी हुई कहां रेप हुआ कहां दोखादड़ी हुई कहां यह कोई नहीं लिखता है कि किसी का पर्स गिर गया तो फला वैक्ती ने उठा के दिया या उसका यह गुम गया तो उसको वापस कैसे मिला यह कभी नहीं लिखेगा समाज में अच्छाया भी हो रही है लेकिन वो कम देखती हैं जी नेकितिव चीज़े ज्यादा बेखती हैं तो यह निर्माता प्रोड्यूसर्स, सल्मेकर्स इस तरह की चीज़े बनाते हैं और दुर्भागयपूर्ण वो काफी हद तक संपूर्ड परिफ Mercy लीत जर्फ होंगी क्युक्न हर इंसान की अपनी मानसिकता होती है, इक अपनी psychology होती है, अपनी sexuality होती है, अपना attitude होता हैर। तो संपूर्ण रुप से तो वो नहीं प्रभावित कर पाते हैं लेकिन जो परिपक्व मानसकता वाले लोग होते हैं या किशोरावस्था के बच्चे होते हैं युगा होते हैं जिनकी परस्नालिटी अभी डेवलब होने की प्रक्रिया में हैं उनको निश्चित रूप से वो एक नेगितिव थाली परोस रहे हैं तो क्राइम में कुछ हद त क्राइम को कुछ हद तक बढ़ाने में शायद इन लोगों का भी हाथ है जी रोहित मालिकर जी इंस्पेक्टर साहब यहां पे हैं हम उनसे जानना चाहेंगे कि आप जब मुखातब होते हैं अपराधियों को पकड़ते हैं उनसे बाचीत करते हैं तो क्या उनकी बातों में क लेकिन हम इससे यह अंदाजा नहीं लगा सकते कि उन्हों ने फिल्म गे या फिर सिनेमा देखके ही अपराध करना उन्हों सीखा है मांमले आरूपी होते हैं उसका जब integration करते हैं तो कुछ ऐसे मामले हमारे सामने आते हैं मारे सामने का अफाराद करने का तरीका है मारे अपराद करो है यह बचने का तरीका वहां मीधिन चुछ नए अगरेदी किस्म का है यह सकता है यह जो आधा है, इस इसे तरीकों को dec cheapest to food in the throat Ну झाल रखे होगति एरफि जो प्रसारण होते हैं ऊजो उन प्रसारण से ही보 Cyrus in जाएगा या अपराधिक प्रविक्ति उनमें बढ़ेगी यह कहना मुश्किल है मेडम ने एक चीज़ दोर कहा जो मुझे मैं उस पे साहमत हूँ इन्हों ने कहा कि बच्पने में विक्ति जब वो ग्रोध कर रहा होता है तो ऐसी कंडिशन में मनवग्यानी गूरूप से वो दिये जा रहे हैं बच्चों को तो निश्ची थी उनके मनवग्यानिक रूप से उसको प्रवाइट करेगा और जो मनवग्यानिक रूप से जो पूरी तरह से जो क्रिमिलल हो चुके हैं ऐसे विक्ति को मुझे लगता है वो प्रवाइट नहीं करेगा और अलग विक्ति के गुपता जी आप से जानना चाहेंगे कि जिस तरह से हम अपराध के ग्राफ को बढ़ते वे देख रहे हैं इसका कारण पूरी तरह से तो हम सिनेवा या धरावाई को नहीं दे सकते ऐसा अब तक की चर्चा में निकला लेकिन उसके बाउजूद हम जो देखते हैं अपराध क स्वरूप इतना डरावना हो गया है लोग इतने बेतर तीब तरीके से अपराध को अंजाम दे रहे हैं तो इसके लिए दोशी आप किसे कहेंगे आपने बहुत संदर प्रिश्ण किया है इस पूरी वेवस्ता को एदी मैं जड़को देखना चाहूँ तो मुझे राजनेता दिखाई देते हैं क्योंकि आपको जो इको सिस्टम दिया गया है वो घटिया इको सिस्टम दिया गया है ये पूरा इको सिस्टम अंग्रेजों ने भारती गुलामों पर सासन करने के लिए बनाया था वही बिना कॉमा फुलिस्टो बदले आपके उपर थोग दिया गया जो वेवस्ता इसको हैंडल करने के लिए बनाई गई थी वो इतनी घटिया वेवस्ता थी कि जो freedom fighters हैं उन्होंने कोई बड़ी गलती नहीं भी होती की होती थी तो भी उसको नियाय का ढखोशला करते हुँ उसे फासी के फंदे पर चड़ा दी जाती थी और हमने जो है उसे चार-चार आर्टिकल्स एकसो नो एकसो ददास, एकसो ग्यारा, एकसो बारा में उसको बहुत ज़्यादा सर्रक्षन दे दिया है और 197 CRPC के तहट तो हमने उसे नियाय वेवस्ता के भी उपर कर दिया है यह लज्जा और सरम का विसाय है कि हजारों की संख्या में यो डवलू और लोकायक्तुमें केसिस लंबित हैं लेकिन यह राजनेता क्योंकि यह अदकारी जो है वो उनके चरण सेवक बने हुए हैं लेहाजा यह बेसरमी से इजाजत नहीं देते हैं तो जो इको सिस्टम बनाया जा रहा है उस इको सिस्टम में इन्होंने सबको अपना चरण सेवक बना लिया है वो आम आदमी की ना तो सुनवाई कर रहा है ना उसकी F.I.R. दर्ज हो रहा है जो पुलस अदकारी है उनमें वो स्किल सेट ही डवलप नहीं किया गया है कि वो अच्छी बेवेशना कर सके जब फर्यादी उनको बताता है कि यह चीज कर लीजिए वो बेसर्मी से उतना भी नहीं करते हैं जो जनता की आम आदमी जो ना करता है एक बात हम आपको और कहना चाहेंगे कि कानून की दुष्टी से भारत का हर नागरिक पुलस अदकारी है सेक्षन 39 CRPC के तहट उसके द्यान में एदी सग्यान संगे अपराद आता है तो उसे रिपोर्ट करने का की जिम्मेवारी है और एदी वो इस जिम्मेवारी का निर्वेहन नहीं करता है तो उसे प्रोजिकूट किया जा सकता है, उसे जेल में डाला जा सकता है और इसमें यूरिस्प्रोडेंस को बदल दिया गया है यहनी सामान अपराद के केस में पुलिस और प्रोजिकूशन की जम्मेवारी होती है कि यह सिद्ध करें कि beyond reasonable doubt वो अपराद घटित हुआ है जबकि section 39 के violation में यह ब्यक्ति को सिद्ध करना है कि he is innocent तो यह बात जो है किसी को नहीं बताई गई है इसी तरीके से भारत का हर नागरे भारत का हर प्राइवेट बैक्ति को गिर्फतारी करने का अधिकार section 43 CRPC के तहट दिया गया है section 100 के तहट उसे self defense के तहट अधिकान सापराद जिसमें की मौत होने जैसा kidnapping, even rape जैसी घटना हो रही है या acid fake जा रहा है या hijacking जैसी घटना हो रही है ऐसी साथ प्रस्तितियों में वो voluntarily death कारित कर सकता है लेकिन हमारी दुस्ट पुलिस जो है फरजी encounter करके अगर हम इस तरह से चीजों को दिखाते रहेंगे तो ऐसा नहीं लगता आपको कि कहीं न कहीं अपराद के प्रती उन्हें और शेय मिल जाएगा इस विशा पर फिर से मैं आपके पास लोटूंगे सतीश जी तरह रुख करते हैं सतीश जी आप से जाना चाहेंगे कि ये जो dramatic form में cinema में प्रस्तुति करण होता है ना जैसा कि आपने जिक्र किया serial का तो जो घटना घटी है और उस पर जो कारेवाई हो दी है जाए झाल से ज्यादा कि दिमाग में मन मस्तश का जब जैसे जैसी ओड़ियार के लिए ब्छने के जादा वो लोग उस चीज़ों को देखते हैं, इसले वो लोग इस चीजों को देखते हैं कि उन्ही के हाथ hè मूबास हो ट्रया में हमापर है ऐस जिचे अवगों किscreen हिभा नुग मजpping कर दो सोले वा खर्शूर को दें की code कर दूए है में जो जिम्मैदारी है सरोकार के बनए कर दाएशॉं किसी चीजी पर प्रकूम हम वह इस तरह की चीज़े बना रहे हम लोग हमको इस चीजों को सोचे क्योंकि हमारा हमारा जनरेशन हमारे बात का जो इसे प्रभावित हो रहा है तो उसके लिए ऐसी चीजे ज्यादा ना करें जो अगर हम अगर हम थीक है वह भी बिसनेस कर रहे हैं वो भी दंदा कर रहे हैं, पैसा लगा रहे हैं, करोणों अर्बों में आजकल कारोबार चला गया है, पैसा लगता है, तो अपनी चीजों को वापस लेकिन वो अतिरेक्स से बचे, और खुद सेल्फ सेंसर होना चाहिए, उनको मालूम होना चाहिए, कि आप कहानी को इतना इं हमारी की फिलके फिल्मों को, मतलब 90% फिल्मों को U or U A Certificate मिलता है, मुझे याद नहीं, कि एकाथ फिल्म को छोड़ में A Certificate नहीं तया है, हम लोग फिल्में काईसी बनाते हैं, ज्यादा तर लोग सारी हम लोग वोग बनाते हैं, family based बनाते हैं, लव इस्टोरी होती है, पारिवारी कहानिया होती है, हम हिंसा को और प्रस्तुत होती है, अपराध ही जब इस तरह के अपराध को अंजाम देते हैं, तो समाज की क्या भूमिका होनी चाहिए, क्या अपेक्षा आप लोगों से रखते हैं, क्योंकि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, जो कि समाज की तरफ से भी आपके तरफ आती हैं, कई बार करें आपको इंटरनेट में एजली कहीं भी वीडियो आप फिल्म देख सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं, गूगल आपके पस ओलेबल है, जो इंटरनेट के बात करें, उसके पॉस्टिव निकेटिव दोनों एक्सपेट्स हमारे पास हैं, जहां आपको जानकारी आपको पॉस्टिव निकेटिव लेकिन उसके पॉस्टिव ऑस्पेट हैं, ज्यादा हैं, तो इसके निकेटिव ऑस्पेट भी क्राइम्स की रूप में हमेरे सामने आ रहे हैं, जैसे एक चोड़ा सा उदान आपने कोश्चन जो किया, कि समाज की क्या पूमिका होनी चीए, मैं मोबाइल हमारे पास जो है, उस मोबाइल को हम घर में देखते हैं, तो इस मोबाइल से आप बच्चों को अगर मोबाइल कराते हो, उसका पॉस्टिव एक्सपेट यह है कि आप गूगल करके बच्चे जो भी जनना चाहें, आप उससे जान सकते हैं, और बहुत सारे एप्स और अभी कोरोना काल में अपने देखा, हमारे जो एजुकेशन सिस्टम को ठफ होने से इस मोबाइल नहीं, जो बहुत सारे जो एप्लिकेशन होते थे, जूम एप्लिकेशन ट्यूम और उसके मादब से एजुकेशन सिस्टम को उसने बाहल कर रखा था, तो इसके इसके लाबा निगेटिव एक्सपेट यह हैं कि बच्चे क्या देख रहे हैं मोबाइल में, उसका समाज में क्या प्रभाव पड़ेगा, जो अपने परसान की बात की अलग अलग टीवी सीरिल्स होते हैं, अलग अलग जैसे वीडियो, यूटूब्स हैं, जिसमें इतने सा मतवा आपरात बड़ रहा है तो पैरेंट्स के क्या वाएट प्रभाएटर हैं, अब पैरेंट्स के क्लिए होती है, in society के वाइत हैं, आगा हम एक मोबाइल में, बच्चों को क्या धिखाना चाह. तो यह अगर हम करते हैं तो जो उस लेबल पर जैसे मैडम ने बताया था कि कुछ ही लोगों को जादा इफेट पर सकता है इसका खास कर ग्रोविंग स्टेच पर अगर बच्चे हैं उनको इसका इफेट ज्यादा पड़ सकता है तो हमारी जो यूवापीडी है उनको हम क्या क्या दिखाना है और क्या नहीं दिखाना है तो यह है कि आप सारी चीज़े इंटने में मॉबाइल में भी सारी चीज़े हमारे अंडर कंट्रोल होती है अगर उन दिये गए टेक्मोजिस को हम सही तरीके से उप्योग करे तो उसके दुरूपयोग और अपरादिक यह है कि जब बात होती है कि अपराद के बढ़ने की बात होती है आपने साशन प्रशाशन की कमियों को भी गिनाया है तो अब जानना चाहेंगे कि क्या भूमीका एक समाज सेवी के रूप में होनी चाहिए लोगों की और किस तरह से हम इस अपराद के ग्राफ को रोग सकते क्योंकि अक्सर जब कहीं अपराद घटित हो रहा होता है तो आस पास के लोग मौन रहते हैं और कई बार हमारा मौन रहना भी अपराद को अंजाम देने के लिए काफी होता है तो इस विशाप पर आपका मत जाना चाहेंगे देखिए बहुत आसान सी बात है कि जिस टेक्नलोजी की हम बात कर रहे हैं उसी टेक्नलोजी को उसी आर्टिफिशल इंटलिजेंस को उसी डीप लर्निंग को हम बहुत एफेक्टिवली प्रो एक्टिवली कॉंटेंट केप्चर करने के लिए यूज कर सकते हैं दूसरी बात जो आपने पहले कही है कि उसमें जो लॉका फ्रेमबर्ग है वो बहुत स्ट्रॉंग बनाना चाहिए और थर्ड जो एस्पेक्ट है कि हम प्रोजुकुशन वाले पार्ट में उसकी कैप्चरिंग इविडेंस की बहुत एफेक्टिवली करें और हम जल्दी से उसे प्रोजुकूट कर सकें बिदिन 30 डेज इफ इट इस पॉसिबल हमें अपने एको सिस्टम को थोड़ा सा रीडेजाइन करना पड़ेगा और चुकि भारत का हर वेक्ति पुलस अदकारी है लीगली उसे पावर ऑफ अरेस्ट भी है तो हम जो है सुसाइटी को इंटीग करवाई की जाए क्योंकि ये दोनों चीज़ों को बैलन्स में चलना पड़ेगा एक तरह कि कॉंटेंट को हम ना आने दें एक इस परस्ट गाइडलाइन्स हो और देखिए कॉमर्सियल इंट्रेस्ट वाला तो घटिया चीज अपनी टिया पी बढ़ाने के लिए लाएगा उसे जो है ना समाज से कोई लेना देना नहीं है क्योंकि ये समाज के जो मापदन्ट है वो इतने गर गए हैं कि हम जो है ना नकली दवा विचने में सरम नहीं मैसूस करते हैं तो जिससे की आदमी की जान खत्रे में पढ़ सकती है तो ये कॉंटेंट तो बहुत छोटी सी बात हो गई है और इंटरनेट पे इतना बाइडली जो है ना नेगिटिव कॉंटेंट अबलेबल है हम टेक्नोजी का यूज करके हम सोसल समाज का यूज करके उस कंटेंट की रिपोर्टिंग को फैसलिटेट करें और प्रॉम्ट एक्शन के माध्यम से यदि हम कारवाई कर तल्फ कारी आज के और राजनेताओं की है दो प्रॉवाइड य एको सिस्टम हम लोग जो जो भी चर्चा करते हैं उसका एको सिह्स टम पर कोई कंट्रोल नहीं है वो सिर्फ कहानिया कहता है जिस कहानिया कोई लेना देना नहीं हैestra Wukton का जमीन पर कोई असर नहीं पड़न वाला है, because eco-control is not there in any one of ours control. तो eco-system है, उसको हमें re-design करना चाहिए. If we can really control this eco-system, I am very sure the whole environment will change. देखिए, हम इंडिया में रहते हैं, तो हमारा behavior कुछ अलग होता है. जब हम विदेश जाते हैं, because वहां का system… सतीश जी से एक आखरी प्रशने लेना चाहेंगे, कि जो लोग इस तरफ सिने निर्देशक के शेत्र में आ गया रहे हैं, खास्तों आपर वेब सेरीज का जो निर्मान कर रहे हैं, और ये जो मार्धार वाली फिल्में आ रहे हैं, या अपरात को बढ़ावा देने वाली जो स देना चाहेंगे आप. कि अपनी जिम्मेदारी समझेए सचेत रहिए सजग रहिए किसी और विशय पर होगी आप समला का तब तक कीजिए थोड़ी से प्रतिक्षा थोड़ा संताज नमश्कार